नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपका हमारे चैनल Acha Ghar Home Plan में स्वागत है। आज हम आपके लिए बहुत ही शानदार ghar ka plan लेके आए हैं। 500 स्क्वायर फीट, जी हाँ, मात्र 500 स्क्वायर फीट में ये टोटल पूरा प्लान रेडी हो जाएगा। काफ़ी लोगों की बहुत छोटी ज़मीन होती है, छोटे-छोटे प्लॉट होते हैं, तो घर बनाने में काफ़ी मुश्किल होती है। और अगर वास्तु की बात करें तो छोटे प्लाट में घर बनाने में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। आज का जो प्लाट है वो आपका 20 बाई 25 का है। जी हाँ, 20 बाई 25 फीट के प्लाट में कैसे आप सुंदर सा वास्तु के अकॉर्डिंग घर बनाएँगे इसमें बताएँगे। सबसे पहले हम आपको बता देते हैं, ये इसका फ्रंट है, आगे से इसके मेन रोड यहाँ से जा रही है। जो ज़मीन ली गई है घर बनाने के लिए वो ली गई है 20 बाई 25, चारों तरफ से ओपन है। आगे इसके मेन फ्रंट से रोड जा रही है। 20 फीट आपकी ज़मीन की जो चौड़ाई है 20 फीट होगी आगे से, सेम 20 फीट आपके घर की पीछे से चौड़ाई रहेगी। 25 फीट इस घर की लंबाई रहेगी और इधर से भी 25 फीट लंबाई रहेगी। आपका जो मेन डोर लगेगा घर से वो आपका यहाँ पर लगेगा, मेन जो दरवाज़ा लगना है वो यहाँ पर लगेगा। जैसे ही आप घर के अंदर एंटर करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपका मेन डोर लगेगा। यहाँ पर लोहे का आपका मेन दरवाज़ा लग गया। ये आपकी तीन सीढ़ियाँ हैं, रोड से आप सीढ़ियों से घर में एंटर करेंगे। जैसे आप घर में एंटर करेंगे ये आपका लॉबी एरिया आ गया है पूरी, ये आपका लॉबी एरिया आ गया है। इसका जो चौड़ाई होगी वो 4 फीट 5 इंच रहेगी। इसकी जो चौड़ाई रहेगी वो 4 फीट 5 इंच इसकी रहेगी। उसके बाद में आप देख रहे हैं बाहर की तरफ ही सीढ़ियाँ दे दी गई है ताकि आपकी सुविधाजनक रहे। सीढ़ियाँ आपकी 3 फीट की चौड़ाई में दी गई है, यानी सीढ़ियों की जो चौड़ाई है वो 3 फीट है दोनों तरफ से। और टोटल सीढ़ियों का जो मेजरमेंट रहेगा यहाँ से लेकर यहाँ तक वो आपका रहेगा 8 फीट 4 इंच, यानी कि ये जो लंबाई रहेगी सीढ़ियों की 8 फीट 4 इंच में टोटल आपकी सीढ़ियाँ बन जाएगी। उसके बाद में देखिए सीढ़ियों के इस तरफ आप देखेंगे यहाँ पर एक डोर दरवाज़ा लगेगा। दरवाजे से अंदर एंटर करेंगे तो ये आपका एक रूम दिया गया है, सुंदर सा कमरा है। ये आपका फर्स्ट रूम रहेगा। रूम की जो मेजरमेंट की बात करते हैं तो 8 फीट 4 इंच रूम, 8 फीट 4 इंच रूम की ऐसे लंबाई रहेगी और 8 फीट रूम की चौड़ाई रहेगी। उसके बाद में देखिए एक खिड़की हमने, आप ये जो देख रहे हैं ये एक विंडो है, एक खिड़की बाहर की तरफ दी है। ये बाहर आप एक डिजाइन बना सकते हैं अपनी जो आयरन की लोहे की ग्रिल से, जो आपका घर काफ़ी सुंदर भी लगेगा बाहर से। और एक खिड़की हमने इधर के ओपन एरिया में ओपन कर दी है, तो आपके रूम में दो विंडो होगी, सुंदर सा रूम बन गया। एक विंडो हमने जो सीढ़ियों के नीचे जो आपका हॉल रहेगा उसमें एक विंडो दी है ताकि आपके अच्छा वेंटिलेशन रहे सीढ़ियों के नीचे के हॉल में भी और रोशनी रहे। तो ये एक विंडो हो गई। उसके बाद में देखिए आगे चलते हैं तो आगे आएँगे तो ये आपका हॉल आ गया है। ये आपका हॉल यानी जिसको घर का लिविंग एरिया भी बोलते हैं।
सात फीट चार इंच इसकी लंब चौड़ाई रहेगी और छः फीट इसकी लंबाई रहेगी। तो ये आपका हॉल रहेगा। उसके बाद में इस तरफ आप एंटर करते हैं तो यहाँ पर एक डोर लगेगा और यहाँ पर आपका किचन यानी कि रसोई घर आ जाएगा, रसोई घर आ जाएगा। तो ये आपका पाँच फीट की चौड़ाई में रहेगा रसोई घर और जो इसकी लंबाई रहेगी वो आपकी छः फीट रसोई घर की लंबाई रहेगी। तो ये पाँच बाई छः फीट का आपका रसोई घर रहेगा। एक जो खिड़की है वो हमने इधर दे दी है ताकि रसोई घर का अच्छा वेंटिलेशन हो सके, इधर के ओपन एरिया में दी गई है। आप, आप एंटर करेंगे इधर तो यहाँ पर एक दरवाज़ा लगेगा और ये आपका कॉमन लेट बाथ है जिसकी वेंटिलेशन के लिए विंडो इधर के ओपन एरिया में दी गई है। ये आपका लेट बाथ रहेगा, यहाँ पर दरवाज़ा लग जाएगा। ये आपका कॉमन लेट बाथ है बड़ा सारा, छः फीट की इसकी लंबाई रहेगी और छः फीट ही इसकी चौड़ाई रहेगी। तो कॉमन लेट बाथ दिया गया है बड़ा सारा। उसके बाद में देखिए इधर आप एंटर करते हैं, सामने यहाँ पर एक दरवाज़ा लगेगा और एक दरवाज़ा यहाँ लगेगा। ये आपको दो रूम और दिए गए हैं। ये आपका बेडरूम होगा, ये आपका बेडरूम सेकंड नंबर और ये आपका बेडरूम थर्ड नंबर बेडरूम होगा। इसकी जो चौड़ाई की बात करते हैं नौ फीट चार इंच रहेगी और इसकी नौ फीट पाँच इंच चौड़ाई रहेगी। लंबाई की बात करते हैं तो दोनों की नौ फीट लंबाई रहेगी, इसकी भी नौ फीट और इसकी भी नौ फीट। तो बड़े बड़े दो रूम हो गए हैं और इसकी विंडो आप पीछे की तरफ के ओपन एरिया में एक यहाँ पर दीजिए, इसकी एक विंडो यहाँ हो जाएगी और एक खिड़की इसकी इधर ओपन एरिया में आपके खुल जाएगी क्योंकि चारों तरफ ओपन एरिया है और इसकी विंडो आपके इधर ओपन हो जाएगी। तो आप देखिए 20 बाई 25 में इससे बेस्ट प्लान आपको और कहीं नहीं मिलेगा। बहुत ही शानदार प्यारा सा प्लान है। तीन रूम हमने आपको प्रोवाइड करवाए हैं, तीन रूम है, हॉल है, कॉमन लेट बाथ है, सीढ़ियाँ बाहर है तो सीढ़ियों के नीचे का एरिया भी आपके काम आएगा। लॉबी यानी कि जो रास्ता है ये आपका बड़ा हो जाएगा, आप बाइक वगैरह आराम से यहाँ पर भी खड़ी कर सकते हैं। किचन आपका ये हो गया है। तो हर चीज़ को बहुत ध्यान से और आपके लिए बहुत सुचारू रूप से रेडी किया गया है। बहुत प्यारा प्लान आपके लिए लेके आए हैं। तो आई होप आपको ये प्लान अच्छा लगेगा। तो अपने घर का आप निर्माण जब भी कराएं वास्तु के अकॉर्डिंग ही करवाइए ताकि इन फ्यूचर आपको कोई परेशानी ना हो। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, धन्यवाद।